चलिए एलेक्ट्रिक फिर्ट सुरू करने हैं व्लोग सबको लिखे दिखाईए चार्ज इक्वाल टू 5e n कम लिखे दिखाईए चार्ज इक्वाल टू 8c n कम लिखे दिखाईए n is equal to whole number इसको हम लोग क्या भोलते हैं तो ओृईकम तो जैन टॉट्रियक चुटॉरियल्स it is giant tutorial online class physics chemistry math today we study class 12 physics we are in the video number 3 we are in the chapter in electric field दो class होच चुका है वीडियो पहले का देखे जरूर अटेड़ सीज़ेगा दो क्लासा में क्या-कांपड चुके हैं चलिए यहां पर aim-cubliu whole number क्या बोलते हैं Lowe's equal to gain को क्या बोलते हैं? One electron का charge कितना होता है? One column charge में कितना electron होता है? लिख के दिखाएं, answer you have two minutes. You have two minutes. चलिए मेरा यह answer. चार्ज इस गिवन भाई 5E, देन इत हैं लोज फाइब इलेक्रोन. 8 Coulomb, चार्ज एट नहीं होगा, 8 इंटो 6.2510 का पावा, 18 ELEKRोन. अड़स एटेन इजह होगा, इजह होगा, इजह कोल्ड, वाट क्या बहते हैं इसका मुलाओ? क्वानटाइजेसन. लोज इक्वाल टू गेन इजह कोल्ड, कंजर्वेशन अफ चार्ज. अड़स टूड? वान इलेक्ट्रोन में चार्ज कितना होता है? सब को पता है, 1.610 का पावर मैनस 19 कूलम. वान कूलम चार्ज में इलेक्ट्रोन कितना होता है? 6.2510 का पावर 18 ELEKRोन. So in this way you learn basics of charges. Then हम आप पढ़ें दें लास प्लास में, दो चार्ज बोडी के बीच में, The force between two charges is called electrostatic force बोलते हैं, दो चार्ज के बीच का force is simply called electrostatic force. अगर दो अगर द्च प्लाश मैनस, पो पुजिट्स साहिं क्या होता है? अट्रेक्ट्सल रजाहलाए, 5 पूलम, 8 पूल, sorry, 5 पूलम, मैनस 5 पूलम, अट्रेक्ट्सल, suppose six pulum and minus six pulum attraction ये दोनों को सामने रखेंगे तो क्या होगा रिपल्सर इन इस वे यू लेर्न the force of repulsion force of attraction whatever the charge is you have to find the force and the force is called electrostatic force is it clear तो चलिए आगे पड़े अबलो the force कितना काम करता है it is the next topic today force कितना काम करता है यह हम लोग पढ़ने वाले भेरी भेरी पॉर्ट टॉपिक cool and slow of electrostatics भेरी भेरी पॉर्ट टॉपिक शरूने वाला है कूलम्स लो या c-o-u-l-o-m-b है कोई बुक में कूलम्स का स्पिलिंग ऐसे लिखता है कोई बुक में इसे लिखता है cool and slow of electrostatics c-o-u कोई बुक में c-o-l-o-um-b लिखता है cool and slow of electrostatics आगे बढ़ते जा रहे हैं इसका vector form सब कुछ बताईगे आपको तो पहले heading लिखिये cool and slow of electrostatics चलिए ध्यान सुनिए course काम करता है कितना course काम करता है ध्यान सुनिए there are two loads suppose मेरे पास five coulomb charge है और minus five coulomb charge है यहाँ पे force काम कर रहा है electrostatic force मेरे पास ten coulomb charge है और minus ten coulomb charge है force काम कर रहा है force is called electrostatic force do you know force काम करता है यहां तक पहुंच चुके हैं quantization conservation then we have to show the force is acting there this force is called electrostatic force तो कितना force काम करता है आखे नहीं force कितना आखे force काम करेगा उसको calculate कैसे करेंगी तो magnitude of force भी बोलते है इस topic को force निकालते कैसे between the two charges बटाइए यहाँ पे five coulomb और minus five coulomb है यहाँ पे six ten coulomb और minus ten coulomb है charge यहाँ पे charge यहाँ पे क्या है कम है और यहाँ पे charge क्या है ज्यादा है यहाँ है डबल कर दिये charge ज्यादा सोच के बटाइएगा force महसूस होगा force कहां पे ज्यादा कहां पे कम सोचिये पहले the force कहां पे ज्यादा होगा और force कहां पे कम होगा यह आपको सोचना पड़ेगा where is the more force and where is the less force दो charge है plus minus charge कम force भी क्या होगा कम है छोटा छोटा अगर magnet यूज करते हैं तो कम force महसूस होगा बड़ा-बड़ा magnet को यूज करेंगे बड़ा-बड़ा magnet को then you will get more force force depends upon charges charge पे depend करता है charge अगर less है तो force भी less है charge अगर ज्यादा है तो force भी क्या होता है ज्यादा होता है चार्ज डिपेंड करता है क्या force पे डिपेंड करता है force डिपेंड करता है किस पर charge पे फोर्स और चार्ज का संबन product of charge है जितना ज़्यादा चार्ज यहां पे product of charge 25 यहां पे product of charge कितना हो गया 100 चार्ज का इमाउंट पे डिपेंड करता है चार्ज अगर हम इसको ऐसे रगड़ के दीरे से रगड़ के फोर्स लगाते है जादा रगड़ेंगे जादा चार्ज तो जादा फोर्स काम करता है चार्ज पे डिपेंड करता है फोर्स चार्ज अगर कम रहेगा तो फोर्स भी कम होगा, charge अगर जादा होगा, तो force भी जादा होगा, यही है first लोग, कि force depends करता है, जा सुनिए, first लोग क्या बता रहे हैं, कि force is directly proportional to product of charges, more the charge, greater is the force, less the charge, less will be the force, force depends upon charges, force defend upon charges, charge कम, force कम, charge जादा, force जादा, force जादा, force जादा, force और charge में सीधा संबंद है, understood, सीधा समझते हैं, यह कम तो यह भी कम, इसे मालिज आप practice करेंगे, study करेंगे तो जादा नबर आगा न, study and marks में क्या संबंद है, study अगर जादा, तो marks भी जादा में है exam में, it is called directly proportional, जैसे study अगर कम करेंगे तो marks भी कम मिलेगा, इसा चुरीरे इसा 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 is called directly proportional बोलते हैं, तो धासमिया, the force between, the force between two charges, the force between two charges, is, the force between two charges is the force between two charges is directly proportional the force between two charges is directly proportional to what product of charges charge agar kya hoga jada hoga to force b kya hoga jada hoga charge agar kama hoga to force b kama hoga so in this way first baat आपको समझ में आ गया कि force और charge के बीच में directly proportional है मतलब सीधा मतलब यह कम तो यह भी कम charge और force charge कम force कम charge जादा है कि 10 और 10 और जादा तो charge जादा हो गया तो force जादा होगे तो low क्या है कि force depends करता है charge पे directly proportional to product of charges इसको नौट कर लिजे और यह example के रुपे नौट कीजे बता रहे हैं कि तेल में कहा पे जादा force काम करेगा अब उसने अपने से लिके दिखाईगा फाइप कूलम charge है सपोर्ज यहां पे एट कूलम charge है यहां पे टेम कूलम charge है और यहां पे टू कूलम चार्ज है, फ़र्ष केस में, सचेंड केस में, सोच के बताईएगा, कि ज़्यादा फोर्स कहां काम करेगा, दोनों को सेम डिश्टेंस में रख दिये, फोर्स डिपेंड अपोन चार्जेज, टेल मी, in विच केस, लिखके दिखे, सब कोई कहां पे ज़्यादा फोर्स काम करे का, अट्रिक्षन होया, रिपल्सन, दोनों प्लस, दोनों मैंस, बुलीए, कहां पे जाला लिखिया, यहाँ पे फोर्स और यहाँ पे छार्ज पेरंड करता है, फट्ट करिए, फैई बेट जप फोर्स है जुटबत होई, मैंस कोई फ़र्टने में प ngh Navy कहा है, फोर्टि, यहां पे Q1 और Q2 कभे रों कितना है? 30. तो चार्ज यहां पे क्या है? Lace. इनके बीच का force क्या होगा? Lace. चार्ज यहां पे क्या है? More. तो force भी क्या होगा? More. तो charge और force के बीच में directly proportion है. More the charge, greater is the force. Force depends upon charges. Note कर लीजे. तो यह था first flow. Second flow समझा रहें. Note किजे. Tell me. Second flow. 5 C charge minus 5 C charge. 5 C charge minus 5 C charge. There are two different cases. In which case you will get more. In which case you will get more force. तो देखिए यहां पे. Charge तो same है. Charge दोनों में same है. 5, 5, 5, 5. लेकिन यहां पे दूरी. R मतलब क्या होटा है? Distance. Distance में भी depend करता है. Distance में भी depend करता है. R यहां पे जादा हो गिया. R यहां पे कम है. है कि नहीं. R यहां पे कम सोच के बताइए. In which case you will get more force. एक दम इंचली सोच सकते हैं. माली दो मैगनेट को रखे हैं. नजदिक में. लगे लेकिन फोर्स महसूच होगा. मैग्टिक फोर्स. दूर में ले जाएंगे. तो फोर्स क्या होगा? कम हो जाएगा. Similarly, if you rub the hair and raise the papers. नजदिक में रहेगा उठेगा. इतना दूर से नहीं उठेगा. सो distance पर डिर्पेंट करता है. अगर FR कम है, तो फोर्स क्या होता है? उल्टा आया, पिने देखे उल्टा आया. ये कम, ये जादा. आर जादा, फोर्स क्या है? कम. तोर्स ओर दूरी में फिर्पेंट करता है, और वो क्या होता है? उल्टा. to help उल्टा फ्रोपोर्शनल मत डिरेक्ट्ली के इंवर्षली इंवर्षली-प्रोपोर्शनल होता है इवर्षली-प्रोपोर्शनल देखिये कैसे उस्में डिरेक्ट्ली था 5.8! honour 14, 10.3.OP 32 चार्ज यह पे जाधा फोर्स यहां पे ज्याद़ फोर्स डिपेड अपों चार्ड डियक्तली हे यहां पर क्या उंटा από राज़म है उल्टा। दूरी पर डिपेंड करता लुह जदीजादे दूरी जादा रही कंग्गु कर्द्स कम्थम्थम्र मौपट सुनगधोर हुआ easily rage here in this case but in this case it will not it the force will cover disappear you will not able to raise the force sorry papers so you can say force depend upon dhuri or ulta hai ki na ulta meri ulta inversely proposed na to understood the character statement the force between two charges do charge ke beech ka force is kya hoota hai inversely ulta one by no ulta see the one directly up for proportional to proportional to square of distance between them square of distance between them dhaan sunnijay force nikaalne ka formula ke karabbaran doh force depend upon charges and similarly the force depend upon dhuri dhuri ka ulta hota hai aur charge ka seedha hota hai doh charge ke beech ka force note karin ji ji so look here so in this way you learn the force depends upon the following two factors so look here how to explain explain cool and slow so look here we have two charges suppose q1 hai q2 hai positive and negative kohi mahtlab nahi r aur f kya force to first loom log kya parliye force dependence upon harm force depend upon dhuri ka force depend upon dhuri ka square combine kombine karenge toh kya ho jayega force proportional to kya q1 q2 by kya hoga r ka square equal to side k और के Q1 Q2 by क्या हो जाएगा R का स्क्वाइब के इच क्या है के इच क्या है कॉन्स्टेंट लुक एर फर्ष्ट लो सप्केंड लो दोनों को मिला दिये एक साथ Q1 Q2 उपर दूरी का स्क्वाइब प्रोपोस्टनर अटाएगे इकवर तू साइन के के इच कॉन्स्टेंट इस वे यूब फर्मूला के Q1 Q2 बाई R स्क्वाइब अड़स्टूड तो यह फर्ष्ट फर्मूला बनने जा रहा है अबाउट दा फोर्स बिट्विन टू चार्जेज डिपेंड अपोन कิसे डिपेंड करता है चार्ज पे और दूरी का Егоiven पे कॉंबाइल कर दिये है कांस्टेंट के लिग दिये है कांस्टेंट किलियर है के किम विलोग्हें बताएं अब बताएंगे भी को पोर्स डिपेंड करता है शो इसको बलते हैं लोग क्या और बोलते हैं इसको लोग पार्मीटी वीटी ओफ क्या मीडियम मीडियम का पे लिए डिपेंड करता है दो चार्ज को अगर एर में रखिएगा अलग फोर्स महसूस होगा दो चार्ज को अगर आप वाटर के अंदर रखिएगा तो अलग फोर्स महसूस होगा तो फोर्स यहान से देखिए फोर्स पाई एप्सलेंन नोत नोट प्ढ़ते हैं नोत मतल मतला मीडियम के लिए, म Dartmouth प्ड़ते हैं एप्सलेंन इसके बाद इसके बाद से यह क्यों बट嗎? क्या है? R square. So force is given by 1 by 4 pi epsilon 0 Q1 Q2 by R ka square. Q1 Q2 by R ka square. Where constant क्या है? 1 by 4 pi epsilon 0 Q1 Q2 by R square. So look here. So formula for force. Force depend करता है. Charge पे भी depend करता है. Depend करता है. दूरी पे भी depend करता है. और depend करता है क्या? Medium in which क्या? तीन बात पे depend करता है. Charges are kept. जिसमें दो medium को charge का change करने से force भी change होगा. Force depend upon medium. The medium मतलब permitivity परते हैं. Epsilon. Note किसके लिए? Air के लिए. Different medium कदा सुनें सब कोई? Different medium have different force. Different medium have different force. जिसे कोई दो charge को, सब को देख रहे हैं? दो charge को अगर हम लोग, यहां देखे सब कोई? दो charge को air में रख रहे हैं. Q1, Q2, R दूरी. यहां का force. दो charge को Q1, Q2, R और इसको water में रख रहे हैं? अलग medium है. तो force in air अलग होगा. Not same. Force in क्या? Water. वही दो charge को दूसरा medium में रखेंगे. तो force will be क्या होगा? Different. Force depends upon charges. Force also depends upon distance. directly proportional, inversely proportional. At the same time, force also depend upon medium in which charges are kept. Different medium have different force, different value. अलग-अलग medium का अलग-अलग. Air के लिए epsilon note लिखते हैं. Water के लिए अलग होगा. सब का value बताया जाएगा. Permittivity मतलब air का अलग होगा. Water का अलग होगा. Columns ने बताया था. कि different medium have different values of permittivity. So their force will be different. Same force नहीं होगा. Same charge अलग-अलग medium. The force will be different. So in this way you can say the force depends upon the following three factors. One is called charges. Other is called distance. And other is called medium in which charges are kept. Understood? सारा बात को नोट कीजिए and wait for five minutes. I am coming for just a word. One by four pi epsilon note. Q1, Q2. Sorry. So this value is 9 into 10 का power 9. Numerical value होता है. 9 into 10 का power 9. इसमें? इन एर में. तो force निकालना है न, एर में. तो के, यह जब क्या लिखेंगें हम लोग? One by four pi epsilon note. Product of charges by square of distance. If इन अदर medium निखालना है. तो क्या लिखेंगे? One by four pi epsilon. इसे महाने रहेगा water. तो water का अलग value होता है. W. बताएंगे इसका value. सबका अलग-अलग value होता है. Q1, Q2 by r y. ऐसे हम लोग खर्मोला बना सकते हैं. So different values है. Different क्या होता है? value of force. Force अलग-अलग जगा में अलग-अलग होता है. K का value one by four pi epsilon note. 9 into 10 का power 9 का value होता है. इसको और ऐसे दिसकते हैं. 9 into 10 का power 9 और 8 वाला ही जवत पढ़ेंगे आपको. अलग-अलग अलग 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 होता है. जामें डर्ना नहीं है. You will get the value wherever the questions are asked in this topic. ऐसे परते परते यार यह हो जाएगा गरंटी है. Q1, Q2 by क्या होगा? R2. ऐसे. Water का अलग होगा असको बाद में लिखेंगे. एक अलग होता है. Water का अलग होगा. Glass का अलग होगा. Glass का अलग होगा? R का square. पूरा बात को note कर लेंचे. अलग होगा? सब्सक्तिक को लिख लिखेंगे लिखेंगे? अलग-अलग, medium का अलग-अलग होता है. Force का formula बन गिया. अभी तक 100 पर कितना फर्मूला बनना होगा? क्या के बना? बोलिए. Q निकालना है तो N, E. N निकालना है तो Q by E. Force निका में निकालना है तो कैसे लिखते हैं वान बाइ फोर पाई एफलम नोट क्यू वन क्यू टू बाई आर स्कॉर एफ इन अधर मिडियम लाइक माल यह वाटर में निकालना है तो सोफार इतना फर्मूला हम लोगो पता चल गया understood इतना फर्मूला हम लोगो अभी तक में पता चल गया कोई डाउट निये किसी को अब देखिए about k के बारें पहले पढ़ेंगे लो about k देखिए f is equal to क्या है k q1 q2 by क्या होता है r square प्रोज करिए k q1 q2 equal to क्या होगा f into r square k is given by a r square by q1 into q2 f r square by q1 into q2 understood f into r square by q1 into q2 तो देखिए सबसे पहले unit of k कितना होता है k का unit को लिए देखिए सब को जानते होंगे k is equal to force का जानते होंगे सब को क्या बोलते हैं लोग newton force के लिए newton r मतलब दूरी के लिए क्या बोलते हैं लोग मीटर का square सबको जानते होंगे SI unit लिकरे हैं SI ना standard international standard 11th class 10th class charge का क्या होता है कूलम और एक वो charge है देखिए दो charge है इसका भी कूलम इसका भी कूलम तो क्या answer आया k का unit क्या होता है newton meter square पर कूलम का square newton meter का square पर कूलम का square और इसका k का value one by four pi epsilon note किसमें air में nine into ten का power nine newton meter square पर कूलम का square newton meter square पर कूलम का square k is given by one by four pi epsilon note है कि नहीं इसका भी के तर नाइट इसका नाइट पर कूलम का कूलम का square और nine newton meter square पर कूलम square पर कूलम का square इसका अबाउट के इन कूलम स्काइल हर जगा बहुत बार के मिलेगा कूलम का के के बारे में बात हो रहा है इतना बार लिग दिए के constant f is equal to force k q1 q2 by r square gross कर दिए k q1 q2 equal to f into r square k is given by f r square by q1 q2 क्या होगा न्यूटन मीटर square by कूलम का square और इसका भेलू कितना होता एर में nine into ten का power nine newton meter square पर कूलम का square understood सब को समझ में आया होगा नोट कर लीजिए पूलम स्लो के बारे में सब कुछ आपको बता दीए तो चलिए इसमें अगरा topic है territivity पर्मिटी भी टी ओंफमिडियम ये क्या होता है इनके बारे में study करें पहला बात ये क्या है believe बेलू है, बेलू ओक मीडियम है, मीडियम का बेलू को हम लोग क्या बोलते हैं, परमीटी बीटी, इन वीच, चार्जेज आर के, जिसमें चार्ज को हम लोग रखते हैं, जिसमें हम लोग चार्ज को रखते हैं, उस मीडियम का बेलू को हम लोग परमीटी बीटी बोलते हैं, है कि नहीं, air के लिए epsilon note पढ़ते हैं, epsilon note और other medium के लिए लिखा हुआ रहे लेगा उसको के लिए दुसरा बात धास देखिए, k का बेलू क्या था में के पास, one by four pi epsilon note इधर जाएगे तो क्या होगा, epsilon note equal to क्या होगा, one by four pi क्या होगा, k के इधर आ जाएगा epsilon note is equal to one by four pi k, understood, one by four pi epsilon note, epsilon note इधर आ गिया, one by four pi k, k का उल्टा है, देखिए, epsilon note k का उल्टा है, तो इसका unit भी क्या होगा, देहा सुझे, इसका unit of epsilon note, देहा सुझे, k का उल्टा कर दीजे, k के इतना लों के पास, newton meter square पार pullem square, इसका क्या होगा, pullem का square, by क्या होगा, उल्टा लिखना पड़े, k का उल्टा है, देखिए, k का होटा है, newton meter square पर pullem का square, understood, तो permittivity उसका उल्टा है, हना उल्टा है, तो pullem का square by क्या हो जाएगा, newton meter square हो जाएगा, क्या रहा है, permittivity air में, एफलन नोट, permittivity of air medium, fix है, याद हो जाएगा, पड़ते हैं, पड़ते हैं, 8.85, 10 का power, minus 12, कूलम का square by क्या होगा, newton meter square, कूलम का square by newton meter square, understood, के बारे में देख लिजे, permittivity देख लिजे, कोई पूछेगा, permittivity क्या होता है, तो बोलेगा, charge को जिस medium में रखते हैं, उसका जो numerical value होता है, इस simply called permittivity, इसका और मिनिक समझाएगे, पहला सबसे simple मिनिक है, इसको epsilon note से दिखाते हैं, अगर medium के लिए epsilon से दिखाते हैं, k का उल्टा होता है, 4 pi का तो हिट नहीं होगा, k का उल्टा युट लिग दिजे, newton meter square per coulomb square k का होता है, k का उल्टा कर दिजे, coulomb square by newton meter square लिग दिजे, 8.85 k का पावर minus 12, understood, पूरा बात note कर लिजे, सुहरा अच्छा से, clear हो गिया, उमीदे सबको समझ में आया होगा, तो आज़ानों पूलन स्टोप पढ़ दिए, कैसे यूच करते हुआ, आगे क्लास में पता चलेगा, कल chemistry and maths होगा, टाइमिंग आपको, गुरूप में पता चल जागा, उमीदे दो पर में यह कुछ प्रोब्लम में इसने माज़ नहीं कर पाएं, कल ठीक रहेगा, कलो पढ़ाएंगे, नहीं हो पाएंगे, तो फिर साम को ही होगा, हम बता देंगे इसके बारे में, understood, उमीदे स